तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल, बढ़िया सब। तो गाइस हम दोबारा से खेलने वाले हैं ranch simulator. और गाइस लास्ट वाले एपिसोड में आप लोगों ने देखा था कि मैंने भाई अपने रैंच के अंदर जो है भाई काव के लिए यहाँ पे बान हाउस तो बना दिया था, पर उस बान हाउस में भाई ना तो अपने पास में एक भी काव है और ना ही कोई पिग है। एंड मेरे को उस वाली वीडियो पर बहुत सारे कमेंट आए थे कि अनमोल भाई आप काव से बढ़िया पिग को बाय करो। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ आज हम जो है दोनों चीज़ें बाय करने वाले हैं और इसीलिए मैं इस गेम को काफ़ी पिछले मतलब कई घंटों से भाई खेल रहा हूँ और मैंने यहाँ पे बहुत सारे डियर को मारा है और आप लोग देख सकते हो इतना जो वाइल्ड मीट है वो अपने पास में पड़ा हुआ है और ये भाई अभी आ नहीं रहा है। और बाकी मैंने यहाँ पे एक और डियर को मार के रखा है, वो सामने की तरफ में आपको नजर आ रहा होगा। तो अभी फटाफट से चलते सबसे पहले बेस्ट बर्गर वाली शॉप पे। एंड गाइस एक सरप्राइजिंग चीज़ है और वो सरप्राइजिंग चीज़ ये है कि अगर आप लोग देखोगे तो गाइस यहाँ पे मेरे पास में टोटल अभी उन्नीस सौ बानवे डॉलर पड़े हुए हैं और ये सारे के सारे जितने भी पैसे मैंने भाई वाइल्ड मीट से ही कमाए हैं। मतलब जो डियर हंटिंग कर करके मैंने बहुत देर से मतलब मैं डियर हंटिंग करे जा रहा हूँ। तो अभी फटाफट से चलते हैं बेस्ट बर्गर वाली शॉप पे, काफ़ी पास में ही है। और यहाँ पे जो डियर थे ना लगातार मेरे को मिलते ही जा रहे थे, तो मैंने भाई इनको टपका डाला एंड इनका जो मीट है वो मैं चल के मतलब बेस्ट बर्गर की शॉप पे काफ़ी बेच के भी आ चुका हूँ और ये थोड़ा सा बचा है, इसको भी बेच देते हैं। एंड then उसके बाद हम चलेंगे फटाफट से अपना जर्नल स्टोर पे और वहाँ से भाई आज हम अपनी अपनी प्यारी सी काव और पिक को यहाँ पे बाय करेंगे। और आज जो ना वाइल्ड मीट पे ना प्राइस ना दबना मतलब दुगना चल रहा है, तो इसीलिए जो है मैं भाई साहब यहाँ पे डियर हंटिंग पे निकल पड़ा हूँ। और आप देख सकते हो वाइल्ड मीट पे 2x चल रहा है, तो फटाफट से जितना भी वाइल्ड मीट है वो सारा का सारा पे बेच देते हैं। तो 300 का तो अपना ये बिक जाएगा। और अभी एक डियर और पड़ा है और थोड़ा सा मीट जो है ना उसका और पड़ा हुआ है, तो वो भी फटाफट से लेके आते हैं। एंड then उसके बाद हम चलेंगे एक सीधा भाई अपना जो है काव को खरीदने के लिए। और लास्ट टाइम मैं किधर से आया था यार, मैं ना यहाँ के रास्ते बड़े ही कंफ्यूजिंग भरे हैं। यहीं कहीं पे तो मैंने डियर को मारा था अभी थोड़ी देर पहले, और शायद हाँ इस रास्ते पे मारा था। मतलब थोड़े से रास्ते हैं ना वो कन्फ्यूजन वाले हैं, पर कोई बात नहीं है, धीरे धीरे करके याद हो जाएंगे। और मैंने यहीं कहीं तो मारा था यार उसको, किधर गया वो यार तो पता नहीं यार गाइस। वो डियर मैंने अभी तो भाई थोड़ी देर पहले मैं यहाँ से आया हूँ जस्ट, और वहीं मैंने ये रहा भाई ये पड़ा है और सामने थोड़ा सा मीट और पड़ा हुआ है। सबसे पहले इसको अनस्किन करते हैं एंड then इसका जो मीट है ना वो फटाफट से अपनी गाड़ी के अंदर लोड करते हैं। हालांकि अगर मैं जो ये मीट है ना अगर मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूंगा तो ये मीट जितना भी है ना सारा का सारा ख़राब हो जाएगा। इस मीट को रखने मतलब सही रखने के लिए हमें यहाँ पे कूलर बाय करने पड़ेंगे, पर मैंने कहा यार अभी कूलर कौन ही बाय करे। अभी हाथ क्या लगातार मतलब जितने मैंने डियर हंटिंग करी है ना वो सारे के सारे मतलब करते गया और बेचते गया। हालांकि उस सबको करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा मेरे को, पर स्टिल मैंने जो है वो कर लिया है। और अभी अपने पास में शायद इनफ पैसे हैं कि हम भाई एक या दो काव खरीद लेंगे और बाकी जितने पैसे बचेंगे उनके पिक खरीद लेंगे। एंड then थोड़ा बहुत उनके लिए भाई खाना भी मेरे को ख़रीदना पड़ेगा, वरना अदरवाइज़ वो बिना खाने के यहाँ पे मर जाएंगे। और अभी फटाफट से ये जितना भी मीट बचा है ना ये भी जाके बेच देते हैं एंड उसके बाद फटाफट से चलेंगे सीधा क्या बोलते हैं डियर हंटिंग के लिए नहीं भाई, अपनी काउस वगैरह ख़रीदने के लिए। और हालांकि यार उन काउ को ले जाने में ना काफ़ी टाइम लगने वाला है मेरे को, क्योंकि मेरे पास में कोई ट्रेलर नहीं है और बिना ट्रेलर के मेरे को उनको घर तक भाई पैदल पैदल दौड़ा के लेके जाना पड़ेगा, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। चलो ये अपना डेढ़ सौ का और बिक चुका है और अभी आप लोग देखोगे तो टोटल अपने पास में चौबीस सौ बयालीस डॉलर है, तो शायद इतने में जो सारी चीज़ें हैं वो आ तो जानी चाहिए। तो अभी हमें फटाफट से जाना है जनरल स्टोर पे, तो चलते हैं यहाँ पे फटाफट से। और यार ये गाड़ी स्टार्ट होने में पता नहीं इतना ज़्यादा टाइम क्यों लगता है। और बाकी यार गाइस मैंने आज सही में इतनी ज़्यादा डियर हंटिंग करी है कि क्या ही बताऊँ, मेरे को ना भाई बहुत सारे डियर को मारना पड़ा तब जाके जो है इतने पैसे इकट्ठे हुए। हालांकि थोड़े बहुत पैसे अपने पास में पहले भी पड़े हुए थे, पर मैंने कहा भाई कम से कम इतने तो कर ही लो कि अपना दो या तीन काव आ जाए या फिर पिग, मतलब दोनों की दोनों चीज़ें आ जाए, ठीक है। और वैसे मेरे को सबसे ज़्यादा जो कमेंट आए थे ना वो यही आए थे कि अनमोल भाई अब पिग को बाय करो, क्योंकि पिग का मीट काफ़ी ज़्यादा महंगा बिकता है। पर मैंने कहा यार अभी दोनों चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो अपनी जो काव है, ठीक है, वो आने वाली है डेयरी काव जो है वो आएगी 650 की, और एक हम ये बाय कर सकते हैं। और बाकी मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे पिग पिग भी बाय कर लेते हैं, ठीक है, दो पिग बाय करेंगे, मेल और फीमेल। और बाकी यहाँ पे एक वो भी, पर मैं सोच रहा हूँ यार इनको ले जाने के लिए मेरे को ना ट्रेलर की ज़रूरत तो पड़ेगी, क्योंकि शायद मेरे को इन दोनों को मतलब एक एक करके ले जाना चाहिए। तो एक काम करते हैं, वैसे अभी 1250 का ही जो ऑर्डर है वो होने वाला है, तो मैं सोच रहा हूँ सबसे पहले ना एक काम करते हैं, सबसे पहले एक काव को खरीदते हैं एंड then काव को जो है ना लेके चलेंगे अपना बान हाउस पे पहले छोड़ के आएंगे, फिर उसके बाद जो है हम अपने जो पिग है उनको एक एक करके लेके चलेंगे। और बाकी ये जो ट्यूटोरियल इसलिए बता रहे हैं क्योंकि मैंने जो है भाई इसको यहाँ पे पहली बार ख़रीदा है अपने रेंच में, तो आ जाओ भाई। और गाइस अभी सच्ची बता रहा हूँ मेरे को इसको ले जाने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। वैसे मेरे को शॉर्टकट रास्ता पता है, ठीक है, मैं तो उसी रास्ते जाने वाला हूँ। तो अभी फटाफट से गाइस मैं इसको छोड़ के आता हूँ अपने रेंच पे। तो गाइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम के बाद भाई मैं आ चुका हूँ भाई अपनी काव को लेके, और सच्ची बता रहा हूँ ये काव की भाई हालत ख़राब हो गई यहाँ तक आने आने में, मतलब ये तब से लेके अब तक भाई दौड़ ही पड़ी है और मेरी भी हालत ख़राब हो गई इसको लाने में। वैसे ज़्यादा कुछ दूर नहीं था, हमने शॉर्टकट रास्ते के थ्रू मैं यहाँ पे आ गया। तो गाइस अपनी यहाँ पे काव जो है वो तो यार अपना बान हाउस के अंदर आ चुकी है। एंड अभी फटाफट से गेट बंद करो, मेरे को पता था यार बाहर ज़रूर जाएगी। और बाकी इन लोगों के लिए मेरे को खाने पीने का भी इंतजाम करना पड़ेगा और वो सारी चीज़ें मेरे को अभी बनानी पड़ेगी। एंड सबसे अगला जो चैलेंज है वो ये है कि हमें पिग को भी लेके आना है, और पिग पता नहीं यार गाड़ी में आएंगे भी या नहीं। तो फटाफट से मैं दोबारा से पैदल दौड़ के जाने वाला हूँ अभी जनरल स्टोर तक, एंड वहाँ से जो पिग है उनको खरीद के लाता हूँ। तो गाइस यहाँ पे फिर से मैं दोबारा से भाई दौड़ते दौड़ते आ गया हूँ, और अभी फटाफट से मेरे को एक पिग मेल और फीमेल दोनों बाय करने हैं, क्योंकि यार इनकी पॉपुलेशन भी बढ़ानी पड़ेगी। अगर पॉपुलेशन नहीं बढ़ेगी तो अपना ही यहाँ पे घाटा है। तो सबसे पहले मैं एक फीमेल जो पिग है उसको बाय करता हूँ, एंड इसको भाई मेरे को छोड़ के आना पड़ेगा दोबारा से पैदल पैदल, क्योंकि यार मेरे पास ना अभी ट्रेलर नहीं है और इस वजह से मैं शायद इनको जो है भाई लेके नहीं जा सकता हूँ। तो मेरे को अभी फिर से इसको दौड़ते हुए जो है अपना रेंच तक लेके जाना पड़ेगा, और अगेन मेरे को काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। क्या मैं इसको यहाँ पे जो है बिठा सकता हूँ? नहीं यार, मैं इसको यहाँ पे ना बिठा नहीं पाऊँगा क्योंकि अपनी गाड़ी की जो हाइट है ना काफ़ी ज़्यादा ऊपर है, तो मेरे को इसको भी यार पैदल पैदल लेके जाना पड़ेगा। एंड एक चक्कर मेरे को और मारना पड़ेगा एक और पिग के लिए। एंड देन लास्ट टाइम अब जब हम आएंगे तब अपनी गाड़ी भी ले जाएंगे और इन लोगों के लिए भाई खाने पीने का जो इंतजाम है वो भी सारा लेके चलेंगे। तो गाइस अभी फटाफट से मैं इनको भाई इनके घर पे छोड़ के आता हूँ। तो गाइस यहाँ पे मेरा बहुत बड़ा वाला कट चुका है। मैंने यार बस ऐसे ही मैं आया था भाई दूसरा पिग लेने, और मेरे को यहाँ पे पता लगता है कि ये जो पिग है वो इसके अंदर बैठ के आराम से जा सकता है। मैंने फालतू में भाई जो फीमेल वाली जो पिग थी उसको भाई मैं पैदल पैदल लेके गया था। हाँ शायद से हम काऊ को जो है उसको यहाँ पे नहीं पहुँचा सकते मतलब उसके थ्रू, पर हाँ हम स्टिल जो अपने पिग हैं उनको लेके जा सकते हैं। पर चलो कोई बात नहीं है, अभी मेरी फालतू की मेहनत हो गई। एक काम करते हैं, थोड़े से ना इन लोगों के लिए खाना खरीद लेते हैं। दो वीट आई थिंक से काफ़ी रहेंगे बैग इन लोगों के लिए। और बाकी ना मेरे को, हाँ एक सेकंड एक सेकंड वेट वेट वेट, मेरे को यहाँ पे एक वो भी लेनी है, क्या बोलते हैं, स्टील बकेट भी लेनी है, ठीक है। स्टील बकेट मेरे को क्यों चाहिए वो मैं आपको आगे समझाने वाला हूँ शायद। अच्छा दोनों सेम ही सेम तो है, तो मैं काम करता हूँ ये ले लेता हूँ। और बाकी मेरे को एक मिल्क कैन भी चाहिए होगा क्योंकि काउ से हमें मिल्क जो निकलेगा वो सारा का सारा हम जो है स्टोर करने वाले इस मिल्क कैन में। तो एक काम करते हैं फटाफट से अभी देखते हैं अपने पास में पैसे वैसे कितने बचे हैं। नौ सौ मतलब कुछ डॉलर हैं, तो अभी काफ़ी सारे पैसे यहाँ पे बचे हुए हैं। और मैं शायद से इतना ज़्यादा जो सामान है ना वो एक बार में ले जा भी नहीं पाऊँगा। ट्राई कर रहा हूँ मैं सारा का सारा जो सामान है ना वो चला जाए एक बार में। सबसे पहले जो अपना वीट के बैग है वो उठाओ, क्योंकि यार इन लोगों का ना खाने का इंतजाम सबसे पहले मेरे को देखना पड़ेगा। और उससे पहले एक चीज़ और, मेरे को ना इन लोगों के लिए भाई सबसे पहले वो खाने वाला जो सिस्टम होता है ना वो भी यहाँ पे बनाना पड़ेगा। और चलो अपना ये कंटर तो यहाँ पे आ गया है दूध वाला, बस अभी एक ना बाल्टी बची है और ये भी आ जाए तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। चलो ये भी सारा का सारा जितना भी सामान है हमने यहाँ पे लोड कर लिया है। और अभी बारी है गाइस चलने का मतलब अपने रेंच पे वापस, तो चलते हैं फटाफट से। यार लास्ट टाइम भाई मेरा क्या ही घटा यार, मेरे को लगा था मैं पिक को यहाँ पे जो है इसके ऊपर नहीं ले जा सकता हूँ, पर ऐसा नहीं है, हम इसको यहाँ पे लोड करके आराम से ले जा सकते हैं। और एक बारी में मैं दो पिक को तो बड़े ही आराम से अपनी गाड़ी के अंदर ले जा सकता हूँ। पर मैं क्या करूँ, मैं भाई बेवकूफ़ हूँ, गधा हूँ, जो मैंने भाई फालतू की इतनी मेहनत करी, मतलब वो वाले पिक को भाई मैं भगाते भगाते यहाँ तक लेके आया हूँ। वो भी सोच रहा होगा मेरा मालिक भाई कितना ही ज़्यादा खतरनाक है, और बाहर तो निकलने की हो ही नहीं रही है, ठीक है, बाहर निकलने की नहीं हो रही है। तो गाइस हाँ मैं यहाँ पे ना सबसे पहले लोगों के लिए खाने के लिए वो बनाता हूँ। और वो खाने वाला आइटम मैं कहाँ पे रखा था, मतलब कहाँ पे रखा था, कहाँ पे देखा था लास्ट टाइम, वो शायद से इसमें का ही होता है चिकन, नहीं ये तो इनका घर है, ठीक है, चिकन कूप में नहीं होता है, और इसमें शायद हाँ इसमें ही होता है शायद, हाँ ये रहा स्मॉल फूड फूड टंक, ठीक है। तो मेरे को ना ये बनाना पड़ेगा। और एक सेकेंड, हाँ मेरे को यही बनाने पड़ेंगे इनके खाने के लिए। तो एक काम करते हैं, ये वाला जो है मैं बनाने वाला हूँ, एक यहाँ पे बनाता हूँ बिल्कुल सेंटर में, ठीक है। एक अपना ये हो गया, और दूसरा इन लोगों के लिए पानी के लिए भी मेरे को बनाना पड़ेगा, पानी का जो बाउल है वो भी।
वो भी मैं यहीं पे बना देता हूँ, ठीक है। और अभी देखना पड़ेगा इनके लिए मेरे को प्लैंक्स लगने वाले हैं। तो प्लैंक्स जो है ना मेरे को यहाँ पे थोड़े से क्राफ्ट करने पड़ेंगे, क्योंकि प्लैंक्स अपने पास में यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। तो एक काम करते हैं फटाफट ना, ये सबसे पहले जो खाना है ना वो तो हम एटलीस्ट कम से कम भाई खाना रखूँगा कहाँ पे यार, जब सबसे पहले मेरे को उनका ना वो बनाना ही पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, अपना जो पिग है इसको लेके चलते हैं अपना इसके अंदर। और वैसे मैं पिग के लिए ना रहने के लिए अलग जगह बनाऊंगा। ये जो अपना बान हाउस है ये मेन अपना काउस के लिए रहने वाला है, क्योंकि बान हाउस जो है शायद काउ के लिए ही होता है या फिर मतलब पिग भी रह सकते हैं, मेरे को नहीं पता। आप लोग बताना क्या मेरे को पिग पिग जो है उनको रहने के लिए अलग से एक जगह बनानी पड़ेगी। और बाकी अपना जितना भी सामान है ना फटाफट से इसको अनलोड करते हैं एंड then उसके बाद है हमें थोड़ी सी यहाँ पे जो है प्लैंक्स को क्राफ्ट करना पड़ेगा। आ, कम से कम तीस से चालीस प्लैंक्स मेरे को लगने वाले हैं। और शायद अपने प्लैंक्स मैंने लास्ट टाइम सारे यूज़ कर लिए थे अपना बान हाउस बनाने में। हाँ अपने पास मतलब प्लैंक्स बिल्कुल भी नहीं है, तो मेरे को ना अभी बहुत सारे यहाँ पे पेड़ काटने पड़ेंगे एंड उसके बाद जो है मेरे को सारे के सारे उनको प्लैंक्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो गाइस करता हूँ मैं फटाफट से, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो गाइस यहाँ पे मैंने बहुत सारे जो प्लैंक्स है वो क्राफ्ट कर लिया है एंड अभी फटाफट से चल के भाई जो अपना वो है काम निपटाते हैं। एंड गाइस यहाँ पे एक एक दिन से भी ज़्यादा लग चुका है और मेरे को पता नहीं है अपने जो काऊ है और पिग है वो जिंदा भी है नहीं, क्योंकि काफ़ी मतलब एक या एक दिन मेरे को यहाँ पे पूरा लग चुका था। और यहाँ पे मैंने प्लैंक्स जो हैं, अच्छा थोड़े से प्लैंक्स यहाँ पे भी पड़े हैं। और मेरे को यार पता है डर सबसे बड़ा यही लग रहा था कि अपने जो काऊ और पिग में लेके आया भाई वो कहीं मर ना जाए, क्योंकि एक दिन से ज़्यादा हो गया यार इनको भूखा यहाँ पे। और मैं ज़्यादा टाइम तक अगर इनको भूखा रखूँगा तो आप लोग देख सकते हो उनकी जो हेल्थ है ना धीरे धीरे कम हो जाएगी। और फटाफट से ये जो मैंने यहाँ पर बना दिया है, काम करते हैं ना, ये जो उठा के है खाना जो है इसके अंदर डाल ही देते हैं। और यार मैं अपनी चिकन के बारे में भाई कैसे भूल सकता हूँ यार, लास्ट एपिसोड में भी भाई अपनी दो चिकन थी वो मर गई, तो मेरे को देखना पड़ेगा चिकन जिंदा तो है ना। ओके भाई जिंदा है और इनका खाना भी ख़त्म हो चुका है। तो अभी एक काम करते हैं, जो एक बैग बचा है ना वो वाला बैग है जो वो आ, क्या बोलते हैं अपनी चिकन के लिए वहाँ पर डाल देते हैं, क्योंकि यार अपनी चिकन भी मर गई ना तो भी दिक्कत हो जाएगा, मतलब अपना तब भी भाई लॉस होने वाला है। तो फटाफट से चल के जो चिकन का खाना है वो उनको दे देते हैं और इसको ओपन करते हैं। एंड यहाँ पे जो चिकन है मेरे को बस इसके अंदर ये भाई फीडर में फी, अच्छा ये वाटर का है, ये अपना खाने का है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे खाना तो इनका पूरा कर दिया है, बस पानी भी पानी भी जो है अपने पास में पड़ा ही हुआ है। पानी का जो ये रहा, इसमें पानी डाल देते हैं। पानी पहुँच गया ना उसमें, आ, पता नहीं पानी नहीं अभी जाके पहुंचा है, ठीक है। चलो पानी उसमें पहले से ही था। और अभी फटाफट से चल के जो अपना वो है बान हाउस, उसके अंदर जो पानी वाला जो बाउल रह गया है ना वो मेरे को यहाँ पे फटाफट से चल के उसको कंप्लीट करना है। वैसे उसको ज़्यादा कंप्लीट करने में टाइम नहीं लगेगा। और जो अपनी काव है वो यार अपनी वहाँ पे फंस चुकी है, मतलब अपना जो खाने वाला फीडर है उसके पीछे फंस गई है। तो ये एक और बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे सामने आ चुकी है अपने। सबसे पहले मेरे को ये वाटर का जो है ना इसको हटाना, मतलब हटाना तो नहीं पड़ेगा। अगर मैं इसको क्या मैं रिमूव उठा सकता हूँ क्या मैं क्या मैं इसको यहाँ पे नहीं यार, अगर मैंने उसको तोड़ दिया ना तो मैंने जो अभी खाना मतलब इतना महंगा मैं ख़रीद के लाया हूँ वो ख़राब चला जाएगा। पर जो अपनी काव है ना वो यार वहाँ पे फंस चुकी है, तो उसको निकालने के लिए भी मेरे को ना कुछ ना कुछ जुगाड़ तो यहाँ पे बिठाना पड़ेगा, तभी जो है यहाँ पे बाहर आ पाएगी। आ जा यार प्लीज़ बाहर आ जा। नहीं गाइस, तो यार गाइस जो अपनी काव है यार वो यहाँ पे फंस चुकी है और वो निकल ही नहीं रही है। अब मेरे को नहीं पता मैं इसको कैसे निकालूंगा यहाँ से, और अगर मैं इसको तोड़ता हूँ ठीक है तो मेरे को ये दोबारा से बनाना पड़ेगा। और अब देखते हैं क्या ये शायद यहाँ से निकल सके। प्लीज़ इधर आ जा, आ जा, आ जा, आ जा आराम से। ये वैसे चाहे तो यहाँ से ना निकल सकती है बड़े ही आराम से, और अगर मैंने इसको तोड़ दिया तो यार उसको बनाना ना बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। एक काम करते हैं, सबसे पहले इसको हटाते हैं एंड अपनी जो प्लैंक्स हैं उनको यहाँ पे रखते हैं। और मैंने वैसे यहाँ पे लाइट तो लगा रखी है, हाँ मैं वही तो कहूँ भाई अंधेरा, मेरे को अंधेरा अंधेरा से क्यों फील हो रहा है, क्योंकि मैंने लाइट तो यहाँ पे लगा रखी थी। और शायद से गाइस जो अपना खाने वाला फीडर है ना मेरे को यहाँ पे तोड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि और कोई अपने पास दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो एक काम करते हैं फटाफट से चल के ना सबसे पहले वहाँ पे क्या बोलते हैं दोबारा से चलते हैं जनरल स्टोर में और इन लोगों के लिए थोड़ा सा और खाना लेके आते हैं। एंड then उसके बाद जो है वो फीडर मेरे को तोड़ के यहाँ पे दोबारा बनाना पड़ेगा, और शायद मेरे को जो प्लैंक्स हैं वो थोड़े बहुत यहाँ पे दोबारा क्राफ्ट करने पड़ सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ हम तोड़ते हैं ना उससे प्रॉपर जितने प्लैंक्स लगते हैं ना उतने हमें वापस रिटर्न नहीं मिलते हैं। ये चीज़ आपको पता ही होगी शायद, मैं क्यों ही बता रहा हूँ। और बाकी ये हम आ चुके हैं, मतलब अब ये शॉर्टकट रास्ता मेरे को याद हो गया भाई जनरल स्टोर से, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे यहाँ पे ना चक्कर मार दिए हैं और पैदल जा जाके तो भाई हालत ही ख़राब हो गई थी। और ये बैठा क्यों मैं, मतलब ये क्या ही भाई सीन चल रहा है। एक काम करते हैं यहाँ से ना थोड़ा सा खाना ना ज़्यादा खरीद लेते हैं, दो बैग तीन चार बैग खरीद लेते हैं, ठीक है, चार बैग, और एक ना वाटर टैंक भी खरीद ही लेते हैं, ठीक है, एक वाटर टैंक ले लेते हैं। और बाकी बाकी और क्या लूँ, वैसे मैं चाहूँ तो चिकन वगैरह ले सकता हूँ, ठीक है, चिकन मैं चाहूँ तो वैसे ले सकता हूँ। तो एक काम करते हैं दो चिकन जो है और यहाँ पे बढ़ा लेते हैं, ठीक है। इतना सारा जो सामान है वो मैंने यहाँ पे ख़रीद लिया है, क्योंकि यार अभी हमें ना भाई यहाँ पे करके भाई कैसे भी करके काफ़ी पैसे वाला बनना है, और पैसे वाले हम तभी बनेंगे जब हम बहुत सारी चिकन के भाई मालिक हो जाएंगे, क्योंकि आपको पता ही है चिकन वैसे खाने के काम में तो आती आती है, साथ ही साथ ही अंडे भी देती है। और यहाँ पे अंडे से ना गाइस हम काफ़ी सारी चीज़ें नई नई यहाँ पे बनाएंगे, पर वो उसको बनाने में ना काफ़ी ज़्यादा वैसे टाइम टाइम नहीं लगेगा, पर हाँ चीज़ें जो हैं वो वैसा मैनेज करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। मतलब काफ़ी सारी चीज़ें और मशीनें हमें यहाँ पे ख़रीदनी पड़ेंगी। और पहले तो मेरे को सबसे पहले ये देखना पड़ेगा मैं इतना सारा सामान जो है वो एक बारी में ले जा पाऊँगा या नहीं। वैसे होप है चला तो जाना चाहिए काफ़ी आराम से। ये वाला बैग यहाँ पे आ जाए तो मैं कर सकता हूँ। एक काम करते हैं, ये वाटर बकेट को नीचे उतारो, और ये जो अपना खाने का है ना यार, ये वाला ना यहाँ पे आ जाए ना तो, तो मैं इसको बड़े आराम से ले जा सकता हूँ। जो अपनी चिकन है, एक काम करते हैं चिकन को उठाते हैं, ठीक है, चिकन को उठाते हैं। और ये यार अभी तो वहाँ पे आ गई थी, अच्छा आ गई है।
अरे एक बैग और बचा है, मैंने यहाँ पे टोटल वो लास्ट टाइम मैंने गाइस जो बैग थे ना वो तीन खरीदे थे, पर मैंने जो है भाई दो ही मैं लेके गया। तो चलो कोई बात नहीं, मैं पहले इतना सारा सामान छोड़ के आता हूँ एंड then फिर एक और चक्कर मेरे को मारना पड़ेगा यहाँ पे। तो चलो गाइस ये हम आ चुके हैं और अभी भाई आने जाने का जो रास्ता है ना वो उतना ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं बचा है, मतलब एक या दो मिनट ही लगते हैं, एक या दो मिनट भी नहीं लगते प्रॉपर। और अंदर देखो भाई कितने सारे अंडे इकट्ठे हो चुके हैं। और वेट अ सेकेंड, ओ भाई साहब यहाँ पे तीन चिकन है हो गई हैं। और लास्ट टाइम मैंने अच्छा मैंने दो तीन ही बाय करी थी, मेरे को याद है, तीन नहीं दो बाय करी थी और एक रोस्टर, और अभी टोटल मेरे पास पाँच हो चुके हैं जो कि काफ़ी सही है। और बाकी इन लोगों का खाना पीना तो मैंने पहले ही भर के रखा है, बस मेरे को ना वो अपना बान हाउस है उसका सारा का सारा जो सीन है वो सेट करना पड़ेगा। पर उससे पहले अपना जो थोड़ा सा खाना बचा है ना वो मैं चल के भाई जनरल स्टोर से ले आता हूँ। वैसे कुछ ज़्यादा दूर नहीं है गाइस, तो मतलब कुछ ही सेकंड में हम पहुँच जाते हैं। अगर हाँ वैसे अगर प्रॉपर अगर रोड से भाई मैं घूम के जाऊँगा ना तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, पर अभी शॉर्टकट रास्ते से जो मैं जाता हूँ ना तब हम बहुत जल्दी जो है वो वहाँ पे पहुँच जाते हैं। और ये लोग हम यहाँ आ चुके हैं दोबारा वापस। और अभी के लिए वैसे मेरे को इतनी और कुछ वैसे ख़रीदने की वैसे ज़रूरत नहीं है। मैं चा-, हाँ यार मैंने ना काव एक वो वाला जो है काव मेरे को लेनी पड़ेगी, मेल जो काव होती है ना, मतलब जो अपना बुल होता है वो मेरे को यहाँ पे ख़रीदना पड़ेगा, क्योंकि हमें काव की भी पॉपुलेशन बढ़ानी है। हम ज़रूरी है ना कि मैं हर बारी भाई काव को मतलब ख़रीदूँ ही, क्योंकि काव जब आपको पता ही है यार, मतलब समझाने की ज़रूरत नहीं है, काव जब प्रेग्नेंट होती है तभी भाई वो मिल्क यहाँ पे प्रोड्यूस ज़्यादा करती है, और इसीलिए हमें जो है एक बुल भी बाय करना पड़ेगा, ठीक है, तभी जाके आपको पता ही है, समझ ही रहोगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, तभी जो है भाई आगे का काम स्टार्ट होगा। पर उससे पहले ये तो अपना ये है ना, मेरे को यहाँ पे इसको तोड़ना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि अपनी जो काव भाई बेवकूफ़ काव यहाँ पे फंस गई और मेरे को नहीं पता ये कैसे फंस गई यहाँ पे, और दोबारा से मेरे को इसको बिल्ड करना पड़ेगा। और इस बार जो है मैं सही से करने वाला हूँ ताकि ये भाई मेरे को दोबारा परेशान ना करे, ठीक है। तो अपना ये इधर आ चुका है, ये मैंने कौन सा लगा दिया मेरे को खुद नहीं पता है, फूड वाला मैंने शायद लगा दिया है, नहीं फूड वाला हाँ लगा दिया, बस मेरे को वाटर वाला जो है वो लगाना है यहाँ पे। और वाटर वाला मैं बिल्कुल इसके जस्ट बराबर में लगा देता हूँ। एंड अभी देखते हैं प्लैंक्स जो है वो कम पड़ने वाले हैं या फिर मेरे को दोबारा मतलब प्रॉपर बैठ जाएंगे। वैसे लग नहीं रहा है कि प्रॉपर बैठेंगे। हाँ तो गाइस मेरे को वाटर वाले के लिए ना थोड़े से प्लैंक्स और क्राफ्ट करने पड़ेंगे, और पाँच ही थे तो और मेरे को थोड़ा सा टाइम दो गाइस, मैं फटाफट से कंप्लीट करता हूँ। और नहीं यार प्लैंक्स मेरे को लगा था ज़्यादा है पर नहीं है, चलो मैं फटाफट से आके क्राफ्ट ही कर देता हूँ। चलो यार गाइस मैंने यहाँ पे बहुत सारे प्लैंक्स को क्राफ्ट कर लिया है, होप है यार ये जो है ना भाई कम ना पड़े। और अभी फटाफट से चल के ना मशीन बंद करते हैं और इतने प्लैंक्स जो है मैं हाथ में लेके जाता हूँ और देखता हूँ मैं जो उनका भाई काव में अपना जो काव काव कह रहा हूँ भाई अपना जो बान हाउस है वहाँ पे वाटर बॉल जो है वो बना पाऊंगा या नहीं। होप है यार बन जाना चाहिए। और ओके बस दो प्लैंक्स यहाँ पे कम पड़े हैं, तो दो प्लैंक्स शायद यहीं पड़े हुए हैं बाहर ही। ओके पूरे के पूरे भाई दो ही प्लैंक्स थे। तो गाइस अपना जो वाटर बाउल है ना वो भी यहाँ पे बन चुका है। और इस पिक को देखो यार ये दोबारा से वहाँ पे फंस गया।
गाइस ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम निकल के आ रही है कि ये जो पिग वगैरह ना, ये यार एक ही जगह पे ना फंस जा रहे हैं, और वैसा ये ऐसा नहीं होना चाहिए, सच्ची बता रहा हूँ भाई। और मैंने वेट अ सेकेंड, अच्छा वो अधूरा रह गया, मेरे को लगा था यार मैंने अभी तो बनाया था। और ना मेरे से एक बहुत बड़ी मिस्टेक हो रही है, और वो मिस्टेक ये हो रही है कि मेरे को ना इसको भाई प्रॉपर जो है ना एकदम चिपका के लगाना पड़ेगा, वरना ये लोग भाई ऐसे ही फंसते रहेंगे और अपनी प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होगी गाइस यहाँ पे। ठीक है, ये देख रहे हो ये पिक्स भाई पूरे में घूमे पड़े हैं इधर से उधर। और एक काम करते हैं ना, इसको भाई मैं बीचों बीच में ऐसे करके बना देता हूँ, ठीक है, ऐसे बीच में बना देता हूँ, अगर ये फंसेंगे भी ना तो अपने आप ही निकल जाया करेंगे। अगर मैं एक तरफ से बनाऊंगा ना एक साइड में, तो ये लोग बार बार फंसते रहेंगे और हमें बार बार जो तोड़ के ना इनको सही मतलब बनाना पड़ेगा। और आप लोग देख रहे हो भाई पिछली बार मैंने इतने सारे प्लैंक्स क्राफ्ट करे तो अभी मेरे को दोबारा करने पड़ेंगे, और अभी शायद ये एक भी नहीं पूरा हो पाएगा। हाँ मेरे को पता ही था ऐसा ही कुछ होने वाला है। तो चलो यार गाइस यहाँ पे फाइनली मैंने दोबारा से बहुत सारे यहाँ पे प्लैंक्स क्राफ्ट कर लिए हैं, और होप है कि इतने प्लैंक्स में अपना काम निपट जाना चाहिए, क्योंकि मैं अभी बिल्कुल भी मूड में नहीं हूँ यार वो दोबारा से प्लैंक्स बनाने के लिए, क्योंकि मैं पिछले भाई 3 से 4 बार ही आप लोगों के सामने जो है प्लैंक्स बना बना के भाई पक सा गया हूँ, और अभी भी एक प्लैंक कम पड़ा है। तो चलो कोई बात नहीं, एक प्लैंक जो कम पड़ा है ना वो, ओ भाई साहब मेरे को लगा था अपनी काव बाहर आ गई, पर नहीं गाइस काव अपनी बाहर नहीं आई है। और हाँ भाई पिछले 2 दिन हो चुके हैं गाइस, और अपना जो काव है ना उन्होंने पानी नहीं पिया है, क्योंकि पानी वाला जो बाउल है ना वो बन ही नहीं पा रहा है यार। लास्ट टाइम भी मैंने उसको ऑलमोस्ट बना ही दिया था, पर भाई वो अपनी काव फंस गई, एंड सेकेंड टाइम अपना भाई पिग फंस गया। तो मतलब लगभग 2 दिन होने वाले हैं भाई, उन लोगों ने कुछ भी नहीं खाया पिया है, तो मेरे को ना इस चीज़ का भी आप ध्यान रखना पड़ेगा। और अभी फटाफट से ये जो है वो कंप्लीट हो चुका है, प्लैंक्स को यहीं पे रखो और इन लोगों ने फटाफट से चल के मैं ना पानी लेके आता हूँ। पानी ये वाटर टैंक से पानी निकालेंगे हम, एक काम करेंगे इसको मैं यहाँ रख देता हूँ, और खाना भी जो है ना वो भी निकाल ही लेते हैं, इनके फीडर में भर देंगे फटाफट से। और भाई साहब गेट बंद हो जाओ यार, बाहर वो निकल जाएंगे यार, समझा करो। तो ये रहा अपना फीडर, इसमें मैंने यहाँ पर खाना तो भर दिया है, और अभी ना मेरे को पानी भरना पड़ेगा। पानी के लिए आ, इस बकेट से मैं देखता हूँ शायद भर पाऊंगा या नहीं, पता नहीं मेरे को भर भी पाऊंगा या नहीं। हाँ मैं भर सकता हूँ इस वाले, इससे भी भर सकता हूँ, ठीक है। तो ये रहा अपना पानी यहाँ पे आ रहा है, और अभी मैं वैसे चाहूँ तो उनके लिए काफ़ी बड़े बड़े वो बनाऊँगा, पर आपको पता है यार अभी अपने पास में इतने सारे पैसे नहीं है कि हम इन लोगों के लिए ना वो बड़े बड़े फीडर यहाँ पे बना सके। अभी हमें छोटे छोटे से ही काम चलाना पड़ेगा। और बाकी मैंने आज काऊ का मिल्क भी नहीं निकाला भाई पिछले 2 दिनों से। सबसे पहले मैं काम करता हूँ, ये जो वाटर बकेट है इससे इसको पानी भर देते हैं। 14 लीटर यहाँ पे पानी हो चुका है, और फीडर में अभी भी सात सात के जी फीडर यहाँ पे पड़ा हुआ है, मतलब वीड जो है अपना 7 के जी पड़ा है, तो मेरे को वो भी पूरा का पूरा भरना पड़ेगा। चलो ये तो अपना हो गया है, ठीक है। और अभी बाहर चलते हैं फटाफट से। सबसे पहले जो अपना मेन काम है वो यहाँ पे कर लेते हैं, मतलब अपनी जो काव हमने खरीदी है किस लिए खरीदी यार, यहाँ पे काव इसलिए खरीदी ना हमने कि हम इससे मिल्क निकाल सके। और वेट अ सेकेंड गाइस, एक गड़बड़ हो गई है, और वो गड़बड़ ये हुई है कि ये जो पानी है ना, ये पानी मैंने बेकार ही निकाल लिया, क्योंकि मेरे को मिल्क निकालने के लिए।
भाई साहब इसमें ना पानी पानी मैंने क्यों ही निकाला यार। और मुर्गियाँ भाई इतनी पानी नहीं पी पाती है जितना मैं सोच रहा हूँ। और ये देखो भाई ये अलग ही मेरे को छलांग मार के भाई पता नहीं कहाँ ही पहुँचा देता। और नहीं मैं पानी उसमें मतलब थोड़ा बहुत ही पानी मैं भर पाऊंगा, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं भर पाऊंगा। एक काम करते हैं, पानी में ना मिलावट ही कर देते हैं, मतलब दूध के साथ साथ पानी भी निकाल लूँगा मैं, मतलब पानी के साथ साथ दूध निकाल लूँगा। देखते हैं ऐसा क्या मैं कर पाऊंगा या नहीं, जैसा मैं सोच रहा हूँ वैसे पॉसिबल तो नहीं है भाई, दूध में मिलावट पॉसिबल तो नहीं है। और इसको देखो भाई ये रास्ते पे बाहर ही बाहर निकलने के लिए घूम रहा था क्या। और एक काम करते हैं, आ, मैं इसको इंस्टॉल नहीं कर पा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे पानी जो है ना वो इसमें भरा हुआ है। और मैं यार इसको खाली कैसे करूँ, मेरे को ये बताओ पहले। तो शायद से गाइस मेरे को एक और बकेट यहाँ पे ख़रीद के लानी पड़ेगी अभी के लिए, क्योंकि यार वो वाली जो बकेट है ना वो तो पूरी की पूरी भर गई है यहाँ पे। और इधर चिकन को भी भाई देख सकते हो यहाँ पे पानी इन लोग भी मतलब ये ज़्यादा पीते नहीं है। तो एक काम करते हैं, इन लोगों ने जितने एग दिए ना मैं सोच रहा हूँ वो सारे के सारे यहाँ से ले लिए जाएँ। वैसे मेरे को काफ़ी ज़्यादा सावधानी बरतनी पड़ेगी एग लेते टाइम, क्योंकि यार ये ना चिकन भाई मारने लगती है अगर इनके एग इनके सामने से निकालो तो। और भैया हटा ले अपना मुंह, हटा ले, नहीं हटाएगी, कोई बात नहीं है। तो गाइस यहाँ पे आ, अपने पास में तीन या चार ही एग हुए हैं और इनको भी लेके चलते हैं और एक बकेट भी लेके आते हैं एंड थोड़ा सा मिल्क निकाल के देख लेते हैं। और यहाँ पे तीन ही एग है, तो फटाफट से चलते हैं अभी जर्नल स्टोर पे और मैं जाके ना एक बकेट लेके आता हूँ एंड then उसके बाद जो है हम यहाँ से मिल्क निकालेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैं भाई आ चुका हूँ वापस अपना जर्नल स्टोर से बकेट को लेके एंड अभी फटाफट से चल के ना मिल्क निकालते हैं। और भाई काव किधर गई अपनी, ये रही अपनी काव, तो यहाँ से फटाफट से इसके अंदर से मिल्क निकालते हैं। और मेरे को मिल्क निकालने के लिए ना भाई यहाँ पे दूध को प्रॉपर ऐसे दूना पड़ेगा, वरना भाई अपनी काव ना अपने लात मार देगी। और ये देखो भाई मिल्क निकालना मतलब एक अलग ही भाई ऐसा लग रहा है रियलिटी में भाई काव को मतलब जो है मिल्क निकाल रहे हैं, मतलब काव को भाई दूर है, मतलब ऐसा ही कुछ बोलते हैं ना गांव की भाषा में कि काव से। अच्छा मिल्क ही ख़त्म हो चुका है, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है। तो गाइस आज के लिए अपनी काव ने काफ़ी सारा मिल्क दे दिया है और मैं जो मिल्क है वो इसके अंदर डाल देता हूँ भाई। सात लीटर भाई मिल्क दिया है अपनी काव ने एक बार में। और गाइस आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना है कि क्या मैं जो मिल्क है उसको डायरेक्टली सेल करूं या फिर उसको पनीर बना के बेचूं। मेरे को लग रहा है वैसे पनीर बना के बेचूंगा तो ज़्यादा महंगा बिकेगा मे बी। और बाकी मेरे को देखना भी पड़ेगा कि पनीर है भाई बनता कैसे है, मतलब पनीर वगैरह बनाने के लिए या तो हमें कुछ टूल वगैरह बाय करके लाना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें मेरे को देखनी पड़ेंगी। एंड बाकी आज का एपिसोड यहीं पे एंड करते हैं गाइस, और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को जरूर से अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक करना और चैनल पे नया हो तो मेक श्योर सब्सक्राइब भी कर लो। तो गाइस मिलता अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.